आजकल हर कोई व्हाट्सएप या फेसबुक पर चैटिंग करता है और आमतौर पर होता क्या है कि हम जो भी हिंदी में बोलते हैं वही हम इंग्लिश में टाइप कर देते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें इंग्लिश में टाइप करने में भी दिक्कत आती है। देखिए, जब आपने हिंदी पढ़ने की शुरुआत की थी तो आपको सबसे पहले क्या सिखाया गया था? हिंदी के स्वर, जैसे अ, आ, इ, ई, ये सब, और उसके बाद व्यंजन जैसे क, ख, ग, घ, ये सब। तो आज की वीडियो में मैं आपको एकदम जीरो से, यानी कि एकदम शुरुआत से अंग्रेजी सिखाऊंगी, ताकि जिन लोगों को अंग्रेजी पढ़ने या लिखने में दिक्कत आती है, इस वीडियो को देखने के बाद वो भी आसानी से अंग्रेजी पढ़ना और लिखना सीख सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Pooja Pathak, welcome to my channel. Video पसंद आए तो आपको पता ही है क्या करना है, वीडियो को करना है लाइक और चैनल को करना है सब्सक्राइब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक एक अक्षर को इंग्लिश में बताऊंगी, यानी इन्हें इंग्लिश में कैसे लिखते हैं ये चीज़ सिखाऊंगी। उसके बाद मैं आपको हिंदी के शब्दों को इंग्लिश में लिखना सिखाऊंगी। तो पहले जब हम हिंदी सीखते हैं तो हमें सबसे पहले स्वर सिखाए जाते हैं, तो ये हमारे हिंदी के स्वर हैं। तो चलिए इन्हें एक एक करके इंग्लिश में लिखना सीखते हैं। पहला है अ। अ की कोई भी मात्रा नहीं होती है और अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं। क्या लिखते हैं अ को? ए। अ के बाद आता है आ। आ की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। आ को इंग्लिश में डबल ए लिखते हैं, लेकिन कहीं-कहीं पर आ को ए भी लिखते हैं। कहीं-कहीं पर नहीं, ज़्यादातर हम आ को ए ही लिखते हैं। जितने भी हमारे हिंदी के नाम होते हैं उन्हें जब हम इंग्लिश में लिखते हैं ना, तो वहाँ पर हम एक ए का इस्तेमाल करते हैं। राधा है, अब राधा में रो पे आ की मात्रा है, लेकिन यहाँ पर हमने आर के आगे सिर्फ एक ए लगाया है, डबल ए तो नहीं लगाया। उसी तरीके से ध पे भी आ की मात्रा है, लेकिन यहाँ पर भी हमने डी एच के आगे सिर्फ एक ए लगाया है, डबल ए तो नहीं लगाया। तो इस तरीके से जितने भी नाम होते हैं उनमें हम जहाँ पर भी आ की मात्रा आती है वहाँ पर हम सिर्फ एक ही ए का इस्तेमाल करते हैं, डबल ए का हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। छोटी ई, छोटी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के पीछे से लगती है और इंग्लिश में छोटी ई को आई कहते हैं। क्या कहते हैं? आई। बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। इंग्लिश में बड़ी ई को डबल ई लिखते हैं, लेकिन कहीं-कहीं पर हम बड़ी ई को आई भी लिखते हैं। तो ये चीज़ मैं आपको आगे अच्छे से उदाहरण दे के बताऊंगी कि कहाँ पर हम बड़ी ई को आई लिखते हैं। फिलहाल के लिए आप इतना ही समझिए। अब देखते हैं छोटा ऊ। छोटे ऊ की मात्रा को किसी भी अक्षर के नीचे लगाते हैं। छोटे ऊ को इंग्लिश में यू लिखते हैं। क्या लिखते हैं? यू।
बड़ा ऊ, बड़े ऊ की मात्रा को किसी भी अक्षर के नीचे लगाते हैं और बड़े ऊ को इंग्लिश में डबल ओ लिखते हैं। क्या लिखते हैं? डबल ओ। लेकिन कहीं कहीं पर हम बड़े ऊ को यू लिखते हैं, तो ये चीज़ भी मैं आपको आगे बताऊंगी। ए, ए की मात्रा किसी भी अक्षर के ऊपर लगती है और ए को इंग्लिश में ई लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ई। आई, आई की मात्रा भी किसी भी अक्षर के ऊपर लगती है और आई को इंग्लिश में ए आई लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ए आई। ओ, ओ की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है। ओ को इंग्लिश में ओ लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ओ। औ, औ की मात्रा किसी भी अक्षर के आगे से लगती है और औ को इंग्लिश में ए यू लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ए यू। अंग, अंग को किसी भी अक्षर के ऊपर लगाते हैं। अंग को इंग्लिश में ए एन या ए एम लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ए एन या ए एम। अह, अह को किसी भी अक्षर के आगे लगाते हैं और अह को इंग्लिश में ए एच लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ए एच। अब देखते हैं कि क ख ग को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं। तो पहला है क, क को इंग्लिश में के लिखते हैं। क्या लिखते हैं? के। लेकिन जब हम क बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, क आ रही है ना, तो इसलिए यहाँ पर हम के के आगे ए लगा देंगे, तो ये बन जाएगा के ए। तो क को इंग्लिश में के ए लिखेंगे। ख, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब हम ख बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, ख, इसलिए यहाँ पर के एच के आगे ए लगा देंगे, तो ये बन जाएगा के एच ए। तो ख को इंग्लिश में के एच ए लिखेंगे। ग, ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब हम ग बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, ग, इसलिए यहाँ पर भी जी के आगे ए लगा देंगे, तो ग को इंग्लिश में जी ए लिखेंगे। घ, घ को इंग्लिश में जी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब हम घ बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर जी एच के आगे ए लगा देंगे, तो घ को इंग्लिश में जी एच ए लिखेंगे। अंग, अब इसे ध्यान से सुनिए, अंग, तो इसमें एन भी आ रहा है और जी भी आ रहा है, तो इसलिए हम इसे एन जी ए लिखेंगे। तो अंग को इंग्लिश में एन जी ए लिखते हैं। च, च को इंग्लिश में सी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब हम च बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, च, इसलिए यहाँ पर सी एच के आगे ए लगा देंगे तो च को इंग्लिश में सी एच ए लिखेंगे। छ, छ को इंग्लिश में सी डबल एच लिखते हैं। अब ध्यान दीजिए, जब हमने च लिखा था तो उसके लिए हमने एक एच का इस्तेमाल किया था, लेकिन छ के लिए हम डबल एच का इस्तेमाल करते हैं और इसमें भी अ की ध्वनि आ रही है तो इसके लिए भी हम सी डबल एच के आगे ए लगा देंगे तो छ को इंग्लिश में सी डबल एच ए लिखेंगे। ज, ज को इंग्लिश में जे लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी अ की ध्वनि आ रही है तो इसलिए यहाँ भी हम जे के आगे ए लगा देंगे तो ज को इंग्लिश में जे ए लिखेंगे। झ, झ को इंग्लिश में जे एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब झ बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर जे एच के आगे ए लगा देंगे। ञ, ञ को इंग्लिश में एन वाई ए लिखते हैं। क्या लिखते हैं? एन वाई ए। ट, ट को इंग्लिश में टी लिखते हैं। अब ध्यान दीजिए, जब हम ट बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर हम टी के आगे भी ए लगा देंगे तो ट को इंग्लिश में टी ए लिखेंगे। ठ, ठ को इंग्लिश में टी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब हम ठ बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर टी एच के आगे ए लगा देंगे तो ठ को इंग्लिश में टी एच ए लिखेंगे। ड, ड को इंग्लिश में डी लिखते हैं और यहाँ पर भी जब ड बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए उसके लिए हम डी के आगे ए लगा देंगे तो ड को इंग्लिश में डी ए लिखेंगे। ढ, ढ को इंग्लिश में डी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब ढ बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, ढ, इसलिए यहाँ पर डी एच के आगे ए लगा देंगे तो ढ को इंग्लिश में डी एच ए लिखेंगे। अण, अण को इंग्लिश में एन ए लिखते हैं। क्या लिखते हैं? एन ए। तो, तो को इंग्लिश में टी लिखते हैं, लेकिन जब हम तो बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, तो इसलिए यहाँ पर टी के आगे ए लगा देंगे तो त को इंग्लिश में टी ए लिखेंगे। थ, थ को इंग्लिश में टी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब थ बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए टी एच के आगे ए लगा देंगे तो थ को इंग्लिश में टी एच ए लिखेंगे। द, द को इंग्लिश में डी लिखते हैं, लेकिन जब हम द बोल रहे हैं तो उसके भी आखिर में अ की ध्वनि आ रही है, तो इसलिए हम डी के आगे भी ए लगा देंगे तो द डी ए। ध, ध को इंग्लिश में डी एच लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी अ की ध्वनि आ रही है ध में, तो उसके लिए हम डी एच के आगे ए लगा देंगे, ध D H A. No no को इंग्लिश में एन लिखते हैं, लेकिन जब हम नो बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है तो इसलिए हम एन के आगे ए लगा देंगे तो नो को इंग्लिश में एन ए लिखेंगे। प को इंग्लिश में पी लिखते हैं, लेकिन जब हम प बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि है तो इसलिए हम पी के आगे ए लगा देंगे तो प पी ए। फ को इंग्लिश में पी एच लिखते हैं, लेकिन जब फ बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर हम पी एच के आगे ए लगा देंगे तो फ को इंग्लिश में पी एच ए लिखेंगे। फ को हम इंग्लिश में एफ ए भी लिखते हैं, यानी फ को हम पी एच ए भी लिख सकते हैं और एफ ए भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही हैं। ब ब को इंग्लिश में बी लिखते हैं, लेकिन जब हम ब बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, ब, इसलिए यहाँ पर हम बी के आगे ए लगा देंगे तो ब को इंग्लिश में बी ए लिखेंगे। भ को इंग्लिश में बी एच लिखते हैं, लेकिन जब हम भ बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, तो इसलिए यहाँ पर हम बी एच के आगे ए लगा देंगे, भ बी एच ए। म को इंग्लिश में एम लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब म बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए एम के आगे ए लगा देंगे, म एम ए। तो य को इंग्लिश में वाई लिखते हैं, लेकिन जब हम य बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, तो इसलिए यहाँ पर हम वाई के आगे ए लगा देंगे तो य को इंग्लिश में वाई ए लिखेंगे। र र को इंग्लिश में आर लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब र बोल रहे हैं तो अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए आर के आगे ए लगा देंगे तो र आर ए। ल को इंग्लिश में एल लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी जब ल बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, ल, इसलिए एल के आगे ए लगा देंगे तो ल एल ए। व व को इंग्लिश में वी ए भी लिखते हैं और डब्ल्यू ए भी लिखते हैं। अब है श, शलगम वाला श, तो श को इंग्लिश में एस एच ए लिखते हैं। अब है श, षटकोण वाला श, तो इसे भी इंग्लिश में एस एच ए लिखते हैं। है स, सपेरा वाला स, तो इसे इंग्लिश में एस ए लिखते हैं। ह ह को इंग्लिश में एच लिखते हैं, लेकिन जब ह बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए एच के आगे ए लगा देंगे तो ह एच ए। श, अब ध्यान दीजिए जब हम श बोल रहे हैं तो उसमें आधा क भी आ रहा है और श भी आ रहा है, तो आधे क के लिए हम के लगाएंगे और श के लिए हम एस एच ए लगाएंगे, तो क्ष को इंग्लिश में के एस एच ए लिखेंगे। त्र त्र को इंग्लिश में टी आर लिखते हैं, लेकिन जब त्र बोल रहे हैं तो उसमें भी अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए टी आर के आगे ए लगा देंगे तो त्र को इंग्लिश में टी आर ए लिखेंगे। य, अब ध्यान दीजिए जब हम य बोल रहे हैं तो उसमें ग भी आ रहा है और य भी आ रहा है, तो हम य को इंग्लिश में जी वाई ए लिखेंगे। अब देख लेते हैं कि हिंदी की बारह खड़ी को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपकी सहूलियत के लिए हिंदी के स्वरों को इंग्लिश में लिख दिया है, इसके बेसिस पे हम हिंदी की बारह खड़ी को लिखते हैं। पहला है क। क को इंग्लिश में के लिखते हैं, लेकिन जब हम क बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, क। और ऊपर देखिए अ को हमने इंग्लिश में ए लिखा है, तो इसलिए हम के के आगे क्या लगा देंगे? ए लगा देंगे। तो क को इंग्लिश में के ए लिखेंगे। अब है का। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। और आ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? डबल ए लिखा है, तो यहाँ पर हम के के आगे डबल ए लिख देंगे। तो ये बन गया के डबल ए का। अब है कि। क क पे छोटी ई की मात्रा के। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। और छोटी ई की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? आई लिखा है, तो यहाँ पर हम के के आगे आई लिख देंगे। तो के को इंग्लिश में के आई लिखेंगे। अब है की। क क पे बड़ी की मात्रा की। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। और बड़ी की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? डबल ई लिखा है, तो यहाँ पर हम के के आगे डबल ई लिख देंगे। तो ये बन गया के डबल ई की। को। क क पे छोटी उ की मात्रा को। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। और छोटे उ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? यू लिखा है, तो इसलिए के के आगे यू लिख देंगे। तो को को इंग्लिश में के यू लिखेंगे। फिर है कू। क क पे बड़े उ की मात्रा कू। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। और बड़े उ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? डबल ओ लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर के के आगे डबल ओ लिख देंगे। तो ये बन जाएगा के डबल ओ कू। के। क क पे ए की मात्रा के। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। के पे ए की मात्रा है और ए की मात्रा के लिए क्या लिखा है? ई लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर के के आगे ई लिख देंगे। तो के को इंग्लिश में के ई लिखेंगे। कई। क क पे आई की मात्रा कई। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। के पे आई की मात्रा है और आई की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? ए आई लिखा है, तो यहाँ पर हम के के आगे ए आई लिख देंगे। तो ये बन जाएगा के ए आई कई। को। क क पे ओ की मात्रा को। क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे। और ओ की मात्रा के लिए ऊपर देखिए क्या लिखा है? ओ लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर हम के के आगे ओ लिख देंगे। तो ये बन जाएगा के ओ को।
कऊ, क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ के लिख देंगे और औ की मात्रा के लिए ऊपर क्या लिखा है? ए यू लिखा है, इसलिए यहाँ पर हम के के आगे ए यू लिख देंगे तो ये बन जाएगा के ए यू कऊ। कंग, क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। अंग को इंग्लिश में ए एन भी लिखते हैं और ए एम भी लिखते हैं तो यहाँ पर हम के के आगे ए एन भी लिख सकते हैं और ए एम भी लिख सकते हैं। अब है कह, क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। अह को इंग्लिश में ए एच लिखते हैं तो यहाँ हम ए एच लिख देंगे तो ये बन जाएगा के ए एच कह। अब है ख, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ हम के एच लिख देंगे। जब ख बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, ख, और ऊपर देखिए अ के लिए क्या लिखा है? ए लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर हम के एच के आगे ए लिख देंगे तो ख को इंग्लिश में के एच ए लिखेंगे। खा, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। ख पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा को इंग्लिश में क्या लिखा है? डबल ए लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर हम के एच के आगे डबल ए लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच डबल ए खा। ख, ख पे छोटी की मात्रा खी, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। ख पे छोटी की मात्रा है और छोटी की मात्रा को इंग्लिश में क्या लिखा है? आई लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर हम के एच के आगे आई लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच आई खी। अब है खी, ख ख पे बड़ी की मात्रा खी, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे और बड़ी को इंग्लिश में क्या लिखा है? डबल ई लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर हम के एच के आगे डबल ई लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच डबल ई खी। खु, ख ख पे छोटी ऊ की मात्रा खु, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। ख पे छोटे ऊ की मात्रा है और छोटे ऊ की मात्रा को इंग्लिश में यू लिखते हैं तो इसलिए यहाँ पर के एच के आगे यू लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच यू खु। खू, ख ख पे बड़े ऊ की मात्रा खू, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे और बड़े ऊ की मात्रा को इंग्लिश में डबल ओ लिखते हैं इसलिए यहाँ पर के एच के आगे डबल ओ लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच डबल ओ खू। ए, ख ख पे ए की मात्रा खे, ख को के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। ए की मात्रा को इंग्लिश में ई लिखते हैं तो इसलिए यहाँ पर के एच के आगे ई लिख देंगे तो ये बन जाएगा के एच ई खे।
फिर है खई, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। आई की मात्रा को इंग्लिश में ए आई लिखते हैं तो यहाँ हम ए आई लिख देंगे, तो ये बन जाएगा के एच ए आई खई। खो, ख ख पे ओ की मात्रा खो, ख को के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे और ओ की मात्रा को इंग्लिश में ओ लिखते हैं तो इसलिए यहाँ पर के एच के आगे ओ लिख देंगे, तो ये बन जाएगा के एच ओ खो। खाऊ, ख को के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे और औ की मात्रा को इंग्लिश में क्या लिखते हैं, ए यू लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर के एच के आगे ए यू लिख देंगे, तो ये बन जाएगा के एच ए यू खाऊ। खंग, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे और अंग को इंग्लिश में ए एन भी लिखते हैं और ए एम भी लिखते हैं, तो यहाँ पर हम के एच के आगे ए एन भी लिख सकते हैं और ए एम भी लिख सकते हैं। ख, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। अह को इंग्लिश में ए एच लिखते हैं तो यहाँ हम ए एच लिख देंगे, तो ये बन जाएगा के एच ए एच ख। आई होप कि आपको इतना क्लियर हो गया होगा। तो सेम इसी तरीके से आपको आगे के अक्षरों को भी बनाना है और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी आपको डाउट हो, तो मैंने ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो हिंदी की बारह खड़ी पे यानी कक्का किक्की पे बना रखी है, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए अब हम कुछ हिंदी के शब्दों को इंग्लिश में लिखना सीखते हैं। भानुशाली, भ को इंग्लिश में बी एच लिखते हैं तो यहाँ हम बी एच लिख देंगे। भ पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा को इंग्लिश में डबल ए लिखते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया था कि जब भी हिंदी के नामों को हम इंग्लिश में लिखते हैं तो उसमें जो आ की मात्रा आती है उसके लिए हम सिर्फ एक ए का इस्तेमाल करते हैं, डबल ए का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं। तो यहाँ पर हम बी एच के आगे सिर्फ एक ए लगाएंगे। नो को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिख देंगे। नो पे छोटे ऊ की मात्रा है और छोटे ऊ की मात्रा को इंग्लिश में यू लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर एन के आगे यू लिख देंगे। फिर है श, श को इंग्लिश में एस एच लिखते हैं तो यहाँ हम एस एच लिख देंगे। श पे भी आ की मात्रा है इसलिए यहाँ पर हम एस एच के आगे ए लगा देंगे। फिर है ल, ल को इंग्लिश में एल लिखते हैं तो यहाँ हम एल लिख देंगे। ल पे बड़ी ई की मात्रा है और बड़ी ई की मात्रा को इंग्लिश में डबल ई लिखते हैं। लेकिन मैंने आपको ये भी बताया था कि बड़ी ई की मात्रा को कहीं-कहीं पर आई भी लिखते हैं, तो यहाँ पर हम बड़ी ई की मात्रा को आई लिखेंगे। उसका रीज़न ये है कि बड़ी ई की मात्रा आखिर में आ रही है, जब भी बड़ी ई की मात्रा आखिर में आती है तो उसके लिए हम आई का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए यहाँ पर हम एल के आगे आई लिख देंगे। तो ये बन जाएगा B H A N U S H A L I Bhanushali. Gaurav, ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं तो यहाँ हम जी लिख देंगे।
ग पे औ की मात्रा है और औ की मात्रा को इंग्लिश में ए यू लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर जी के आगे ए यू लिख देंगे। फिर है र र को इंग्लिश में आर लिखते हैं तो यहाँ आर लिख देंगे। जब र बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, र, इसलिए यहाँ पर आर के आगे ए लगा देंगे। फिर है व व को इंग्लिश में वी भी लिखते हैं और डब्लू भी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम वी का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए यहाँ हम वी लगाएंगे। और व आखिर में आ रहा है, इसलिए यहाँ पर हम वी के आगे ए नहीं लगाएंगे, तो ये बन जाएगा G A U R A V, Gaurav. Poonam, प को इंग्लिश में पी लिखते हैं तो यहाँ हम पी लिख देंगे। प पे बड़े ऊ की मात्रा है और बड़े ऊ की मात्रा को इंग्लिश में डबल ओ लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर पी के आगे डबल ओ लिख देंगे। फिर है न, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिख देंगे। जब न बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, न, इसलिए यहाँ पर एन के आगे ए लगा देंगे। फिर है म, म को इंग्लिश में एम लिखते हैं तो यहाँ हम एम लिख देंगे, तो ये बन जाएगा P double O N A M Poonam. Ganga, ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं तो यहाँ हम जी लिख देंगे। ग पे अंक की बिंदी है और अंक की बिंदी को इंग्लिश में ए एन भी लिखते हैं और ए एम भी लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर जब हम गंगा बोल रहे हैं तो उसमें अंक की ध्वनि आ रही है, गंग, इसलिए यहाँ पर हम जी के आगे ए एन लगाएंगे। फिर है ग, ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं तो यहाँ हम फिर से जी लिख देंगे। ग पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए हम ए लगा देंगे तो ये बन जाएगा G A N G A Ganga. नमः, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ हम एन लिख देंगे। जब न बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, न, इसलिए यहाँ पर एन के आगे ए लगा देंगे। फिर है म, म को इंग्लिश में एम लिखते हैं तो यहाँ हम एम लिख देंगे। अब अह को इंग्लिश में ए एच लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर हम एम के आगे ए एच लगाएंगे तो ये बन जाएगा N A M A H, नमः। गुड्डू, ये है डबल अक्षर वाला शब्द। ग को इंग्लिश में जी लिखते हैं तो यहाँ जी लिख देंगे। ग पे छोटे ऊ की मात्रा है और छोटे ऊ की मात्रा को इंग्लिश में यू लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर जी के आगे यू लिख देंगे। फिर है आधा ड, पूरे ड को हम डी ए लिखते थे तो आधे ड को क्या लिखेंगे, सिर्फ डी लिखेंगे। फिर से ड है तो हम फिर से डी लिख देंगे। अब ड पे बड़े ऊ की मात्रा है और बड़े ऊ की मात्रा आखिर में आ रही है, तो जब भी बड़े ऊ की मात्रा आखिर में आती है तो हम क्या लगाते हैं, यू लगाते हैं। तो ये बन जाएगा G U double D U Guddu.
तो ये कुछ शब्द हैं जिन्हें मैंने आपको इंग्लिश में लिखना सिखा दिया है। अगर आपको और भी हिंदी के शब्दों को इंग्लिश में पढ़ना और लिखना सीखना है तो मैंने इस टॉपिक पर डिटेल में कई सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप मेरे चैनल पर जाके उन्हें देख सकते हैं। अब देख लेते हैं कि हम हिंदी के वाक्यों को इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, जो आपको व्हाट्सएप या फेसबुक पर चैटिंग करते वक्त काफ़ी मदद करेंगे। तो व्हाट्सएप या फेसबुक पर चैटिंग करते टाइम हम सबसे पहले किसी का हाल चाल पूछते हैं, तो हम क्या कहते हैं, कैसे हो, और इसी को हम इंग्लिश में टाइप कर देते हैं। को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। क पे आई की मात्रा है और आई की मात्रा को इंग्लिश में ए आई लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर के के आगे ए आई लिख देंगे। फिर है स, स को इंग्लिश में एस लिखते हैं तो यहाँ एस लिख देंगे, और स पे ए की मात्रा है और ए की मात्रा को इंग्लिश में क्या लिखते हैं, ई लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर एस के आगे ई लिख देंगे, तो ये बन जाएगा कैसे। फिर है ह, ह को इंग्लिश में एच लिखते हैं तो यहाँ हम एच लिख देंगे। ह पे ओ की मात्रा है और ओ की मात्रा को इंग्लिश में क्या लिखते हैं, ओ लिखते हैं, इसलिए यहाँ पर एच के आगे ओ लगा देंगे, तो ये बन जाएगा कैसे हो। उसी तरीके से क्या कर रहे हो, तो क को इंग्लिश में के ए लिखते हैं तो आधे क को क्या लिखेंगे, सिर्फ के लिखेंगे। फिर है य, य को इंग्लिश में वाई लिखते हैं तो यहाँ वाई लिख देंगे। य पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए हम वाई के आगे ए लगा देंगे, तो ये बन गया क्या। अब है कर, क को इंग्लिश में के लिखते हैं तो यहाँ हम के लिख देंगे। जब क बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, क, इसलिए यहाँ पर के के आगे ए लगा देंगे। फिर है र, र को इंग्लिश में आर लिखते हैं तो यहाँ आर लिख देंगे, तो ये बन जाएगा कर। फिर उसी तरीके से रहे, र को आर लिखते हैं तो यहाँ आर लिख देंगे। जब र बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है, इसलिए यहाँ पर आर के आगे ए लगा देंगे। फिर है ह, ह को इंग्लिश में एच लिखते हैं तो यहाँ एच लिख देंगे। ह पे ए की मात्रा है और ए की मात्रा को इंग्लिश में ई लिखते हैं, इसलिए एच के आगे ई लिख देंगे, तो ये बन जाएगा रहे। फिर है हो, हो के लिए हम एच ओ लिखते हैं तो यहाँ एच ओ लिख देंगे, तो ये बन जाएगा क्या कर रहे हो। उसी तरीके से खाना खा लिया, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ हम के एच लिख देंगे। ख पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए हम के एच के आगे ए लगा देंगे। फिर है न, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ एन लिख देंगे। न पे भी आ की मात्रा है इसलिए एन के आगे भी ए लगा देंगे, तो ये बन जाएगा खाना। फिर है खा, ख को के एच लिखते हैं तो यहाँ हम के एच लिख देंगे। ख पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए के एच के आगे ए लगा देंगे, तो ये बन जाएगा खा। फिर है लिया, ल को इंग्लिश में एल लिखते हैं तो यहाँ हम एल लिख देंगे। ल पे छोटी ई की मात्रा है और छोटी ई की मात्रा को इंग्लिश में आई लिखते हैं, इसलिए एल के आगे आई लिख देंगे।
फिर है य, य को इंग्लिश में वाई लिखते हैं तो यहाँ वाई लिख देंगे। य पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए हम वाई के आगे ए लगा देंगे तो ये बन जाएगा लिया, खाना खा लिया, अभी नहीं खाया। तो अ को इंग्लिश में ए लिखते हैं तो यहाँ हम ए लिख देंगे। फिर है भ, भ को इंग्लिश में बी एच लिखते हैं तो यहाँ बी एच लिख देंगे। भ पे बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा आखिर में आ रही है तो यहाँ पर हम बी एच के आगे क्या लगाएंगे, आई लगाएंगे। तो ये बन गया अभी। नहीं, न को इंग्लिश में एन लिखते हैं तो यहाँ एन लिख देंगे। जब न बोल रहे हैं तो उसमें अ की ध्वनि आ रही है न, इसलिए यहाँ पर एन के आगे ए लगा देंगे। फिर है ह, ह को इंग्लिश में एच लिखते हैं तो यहाँ हम एच लिख देंगे। ह पे बड़ी की मात्रा है और बड़ी की मात्रा भी आखिर में आ रही है तो इसलिए यहाँ पर हम एच के आगे आई लगाएंगे तो ये बन जाएगा नहीं। खाया, ख को इंग्लिश में के एच लिखते हैं तो यहाँ के एच लिख देंगे। ख पे आ की मात्रा है और आ की मात्रा के लिए हम के एच के आगे ए लगा देंगे। फिर है य, य को इंग्लिश में वाई लिखते हैं तो यहाँ वाई लिख देंगे। य पे भी आ की मात्रा है इसलिए यहाँ पर वाई के आगे भी ए लगा देंगे तो ये बन जाएगा खाया, अभी नहीं खाया।
तो यहाँ पर पूरी होती है हमारी ये वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना और हाँ, वीडियो को शेयर करना मत भूलना, जिससे कि बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके।